दादी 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 बच्चो क्या हुआ दादी हैपी मकर सक्रांती हैपी मकर सक्रांती दादी हैपी मकर सक्रांती बेटा हैपी मकर सक्रांती अरे वह बच्चो आज क्या बात है तुम लोग सुबह सुबह बिना आवाज लगाई उठ गए हाँ दादी आज मकर सक्रांती है जी निए ड़ने शुपना सुबह सुबह उड़ गए और आज हम पूरा दिन पतंगे। ठीक है उड़ा लेना लेकिन पहले मेरे साथ चलो, आज मकर करले थाधि न सुरीदेर सुचा कर लें। ठीक दादी ऺजाए Ziro लोलों सुर्याय नमां ओरना चुछ प्रीज resolves ने ऐसरे इन जिआन मेरे साथ गाहतारी मन्स्का ऑच्छेति बात्र गार्थ पारो लोगन का कर। तक्रुण बच्छान remember आफो देवह शदेवही, दियो यो नाः प्रै चो दया ओम शान्ती, ओम शान्ती, शान्ती ही, ओम चलो दादी, सूरिय पूजा तो ओ गई, आप चलो हमेНе आपको खुछ दिखाना आओ कहाँ जाना है, अरे दादी, चलो आपको कुछ दिखाना है अच्छा ठीक है जा आजो ये देखो दादी मेरी रंगोली और दादी बो देखो मैंने डेकोरेशन करिये जो वाव बच्चो तुम लोगोने डेकोरेशन मकर सकरांती की बहुत ही सुंधर की है मैं सोच रही थी कि इस साल भी मैं खुदी सारे सिजावट करनी पड़ेगी लेकिन एक बात मेरी समझी में नहीं आई कि तुम लोगोने इस सब किया कब अरे दादी इसलिए तो हम सुबह जल्दे उठे थे डेकोरेशन का समान दो कल मुम्मी ले आई थी और मैंने सुबह उठके रंगोली बना दी और मैंने सुबह सुबह उठके ये डेकोरेशन कर दी और दरवाजी के उपर तोरन लगा दी वा बच्चो ये तुमने बहुत अच्छा काम किया ये पूरी सिजावट करके चल चीनोब हम चलते हैं आजा अब कहां जा रहे हो दादी आपका सारा काम हो गया ना हमने सुबह पूजा भी कर ली तो अभी हमें अपना काम करने दो ना जिसके लिए हम सुबह सुबह जल्दी उठेते और साल में दो ही तो मोक्य होते हैं जब हम ये काम कर सकते हैं ऐसा क्या है अरे दादी पतंग बाजी ओ अच्छा अच्छा तो दादी ये भम जाएं अरे बच्चो तुम लोगो को कोई रोक पाया है आज तो तुम लोगो का ही दिन है जाओ खुम मस्ती करो चल चीन वाजा अरे बच्चो आज तो मितनी जल्दी कैसे उड़ गए अरे मम्मी आज मकर सक्रांती है ना हैपी मकर सक्रांती मम्मी हैपी मकर सक्रांती मम्मी हैपी मकर सक्रांती बच्चो अरे बभू बच्चो ना सिर्फ जल्दी उठे हैं बलकि नहाँ धोके इन्होंने मकर सक्रांती की पूरी सजावर भी कर दी है और मेरे साथ जाके सूरीदेव की पूजा भी कर ली है अरे क्या बात है बच्चो इससे तो मेरा सारा काम बच गया मेरा मतलब हमारा काम बच गया अच्छा चलो फटा फटा तुम्हारा खाना लगा दे तो अपनी दादी के साथ बैठ के खाना खालो मम्मे, हम खाना वाना बाद में खाएंगे, पहले हम पतंग उड़ाएंगे, हम बाद में खा लेंगे खाना अरे थोड़ा टाइम लगेगा, खाना खा के चले जाओ अरे बहु जाने दो लो बच्चों को, साल में दो बारी तो नको मौका मिलता पतंग उड़ाने का जा बच्छे जाओ तुम्जु जाओ ठेंक्यू दादी, चला जा अब देखे हो भाई, तुम मेरी शक्ती मैं जैसे ये पतंग हावा में फैक होंगी ना ये ऐसे चील की तरह उड़ते हो जाएगी अच्छा, उड़ा के दिखा चल लटता है मेरी कोछ जादा ही शक्ती से फैक दी पतानी मेरी पतंग गई कहापे, दिखी नहीं रई अबे ओ, दे ये पड़ी नीचे तेरी पतंग जादा शक्ती से फैक दी कर दिखे चील की तरह पतंग उड़ागे दिखाऊँगी एक मिनिट के ऊपर कहाँ पहुचा दी मोटी गेंडी हाथी बच्चे खाने वाली चुडएल डायन तेरे को दिखाई नी दे ना मेरे पेर पेर रख दिया अरे जब तरसे अपना ये भारी भरकम शरीर बुल्डोजर जैसा संबालनी जाता तो या उपर क्यों पतंग उड़ा या ये नीचे जागे बैठती ना मेरे पेर पे चड़ गई तु पागल अभी तो में तेरे को सोरी बोलने वाली थी पर तेरी इतनी बखवास सुनने के बाद मैं में बिल्कुल सोरी नी बोलूँगी हाम मत बोल चैस पतंग उनाने दे मेरे को तुम्हे मेरे पतंग काट दी चुट चाप नीचे जागे बच्चों के तरह दो लिमोन देख सपरेके कशिसरों सक्षारेक childcare न जीए विढ़ी बसे दिजागे का अगए की कॉनशार कि अगिए अ दिमार्ट पाधने की आता मॊर्च के पाधने की है न की तुलाइशका आधा भाभॉचार वड़ जातां लिकारा के TSanska अब आई किया लोग मकर संकानती वाले दिन लोग शट पर पतंग उड़ाने आते हैं लेकिन पहली बार पता चला कि लोग पतंगे साथ आतीज हैं लड़ने भी आते हैं तो ही कहे रहा है भाई पतंग बाजी के साथ सथ अंटरटेंडमेंट प्री यह तो बच्चे किसके खो बच्चों के साथ तुम दुनों लड़ रहे हो लड़ रहे हैं बिलकुल लड़ रहे हैं तब सब तुम तो जैसे बड़तीस मरखान हो पतंग बाजी में अगर इतना ही घमन नहीं तो आजो मैदान में पता लग जाएगा कौन खिलाडी है और कौन अनाडी अब हम दोनों तो करते हैं पतंग बाजी लेकिन अगर तुम हारे तो तुम्हें हमें अपनी सारी पतंगे देनी पड़ेगी है मन्जूर हाँ ठीक है मन्जूर है और तुम दोनों को राने के लिए ना ये मेरी छोटी बैनी काफी है चल मेरी चीती दिखा अपनी दाड़ इनको अरे भाई धी डील दे रहे क्या कर रहे है डील दे दे अच्छे से अरे दे रहा हूं यार अरे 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 इसी के साथ तैले नमूना तो गया अब दफर नलायक मंद बूदी कतवा दीना पतंग हट तू तेरे बसकी ना कुछ नहीं है मैं दिखाता हूं कैसे उडाते हैं पतंग अख अए मेरे से लड़ा पेची आजा अब हगा तुझे भी देख लेंगे एड इल दे नए अच्छा बच्चू मेरी मिल्ली मेरे से मैं और तू दील दे फिकसा डील दबर नौए पतंग बिकट जाएगी तू छोट तु में जा ही दिखा तू दील दे तू देल ले देख ए ए आज़ी के साथ दूजर का मुना भी गया बेवकूफ है कि ना तरको चर्खा पकड़ना आता ना पतंग उड़ाना आता कटवा दीना मेरी पतंग भी अच्छा मतलब सारी गलती मेरी है हाँ अच्छा तरको तो बड़ा पतंग बाजी में अर्जुन वर्ड मिला हुआ है हाँ मिला अर्जुन वर्ड बता क्या करेगी अभे ओ यह अपना फैमिली ड्रामा घर जाके करना अभे हमारे ही नाम की बारी चलो आके अब हमारी सारी पतंगो ठीक है ठीक है लेकिन हम तुमारी अगर चाहिए ना तो हमारी चत पे आके लिए जा हाँ रुज्या आ रहे है अब है लो पकड़ो पकड़ो कभी कभी गदे भी चूरमा खा लेते हैं जाओ दिकलो मोज मारो आज तुमारे पुरत जिन का जुगार हो गया इस से अच्छा तो ना मैं तेरे साथ उ पर आती ही नí ते रे चक्कर में ना मेरी सारी पतंग चली गई मेरे चक्कर में, नहीं मेरे चकर में अबै ओ तेरका चर्खा पकड़ना तक तो आता नहीं है और पतंगो रख्य करतिकिया उनमेरा फूक्तेंगी Aaaa... मेरा पैर... अबाइन कहीं की कोण से जनम मदला निकार के लिए। मेरा पैर फोड दिया। सोरी भाईu सोरी है मैंने जान पूच के नहीं किया। तेरी सोरी तो भी मत द्धोंétais हूँ हूँ। रहा कर ही है तू है... मामा... हा भाण्यी... भाण्ये? मामा अगर मैं आपके प्यारी भांजी होना तो मुझे स्रावन से बचा लो हाँ भांजी मैं बचाओ मोदर को वा मामा वा मतलब आज आपने अपने भांजे को पराया कर दिया अरे याद करो जब दादी आपको डाटती थी धंकाती थी तो आपकी साइड कोन लेता था अरे मामा वा मतलब आज एक चोकलेट के लिए आपने अपनी नियत दुबा दी अरे क्या मैं आपको पांच चोकलेट दूँगा पूरी पांच पांच चोकलेट अरे मामा इस कंगले के पास कहा से चोकलेट आएगी मैं दूँगे आपको चोकलेट अरे यार मुझे निखानी तुम लोगी कोई भी ये चोकलेट और लड़ना लड़ो मरना है मरो जो कर रहे करो अड़ हाँ और पपप दबड़े तु कमाया अब तुने क्या कर दिया क्यो इन दोनों की लाई करमार है अरे तदी मैंने कुछ नी कर आई है दोर पहले सही लड़ र दपıt अब है तु छुप ए मगया है रे टादी मैं को भी मांगने महला लगता हूं देखो 我ma I am a very respected person of this country अच्छा ये तो बता दे respected के spelling क्या है हाँ मुझे आते है R-E-S-P-E-G-T-I-D respected चुपकर बेवकुफ कहीं का तू ये बता हमारे घर क्या गर में आया है अज दादी आज मकर संक्रांती है ना तो मैं सक्राद देने आया हूँ देख हमको तरी कोई स्कीम ने चाहिए यहाँ पर अरे ये पूरिया अरे दादी मैं आपको यहाँ पर कोई स्कीम बेच ले नी आया हूँ तिन रात महनत करके पूरा दिन एक करके अरे आप लोगों के लिए सक्राद लेके आया है वो देखो सही जरा टेबल पर अरे मम्मी जी पपू सच कह रहा है देखो कितना समाला है रेवडी, गज्यक, मूफली, मिठाईया, फल, चावलोर चीनी अरे वाँ पपू तू तो लगता सुदर गया है पहले तो खाली मांगता ही था अब तो देना भी सी गया है लगता है ये साल मारली बहुत शुब है अरे तिल के लड़ू, ये तो मेरे फेवरेट है, ये सारे मैं अकेल ही खाजाऊंगी अरे वाँ मुंफली, गज़क रेवडी, क्या बहुत है, सारी खाजाऊंगा देख रेचित बेटा, तेरा मामा ना सक्रात लाया, तू भी अपनी बुआ के घर जाओ और सक्रात देया अरे ममी मैं नहीं जारा कहीं पे भी, बुआ को आप यहीं बुला लो, यहीं बुला के सक्रात दे दो उन्हें यां क्यू बुलाऊं, उनके घर जाके देकिया, सक्रात जो है घर पे जाकि दी जाती है और वैसे भी न अगर वो यहां आ गए तो लास कमया निकालेंगी आउनलाओ समान पैक करके दो अब क्या यार अब जाके बुआ को सकराब दे के आओ कितना भारी है यह वो तो बड़ी आयार कि बुआ घर के पास ही रहती है कहीं दूर रहती ना तो बस में या फिर रेल में बैठ के जाना पड़ता यह सारे काम ममी मेरे कोई क्यों पकड़ा द तेस्टी खाना बना के खिलाया मेरे को वह गाजर का हलुआ कितना टेस्टी था यार वैसे जो होता है ना अच्छे के लिए ही होता है अच्छा हुआ बुआ के घर चला गया बुआ के घर नहीं जाता तो फिर 2000 रुपे कैसे मिलते है मम्मी सक्राब द आया बुआ के घर पर बुआ ने आपके ली यह दिया है क्या है क्यरी क्यूआ से स्पेशल देड के लिए को तैर रुपे कितनी खाराम है ना टेर बुआ अरे नहीं मम्मी बुआ तो बहुत अच्छी है बुआ ने ना मेरे को इतने claims पकवान बना के खिलाए हैं और मेरे को तो मानशममान के पैसे भी दियें पैसे बाई कितने पैसे दियें यह दे去了 հूपय को मान extends has a के नाम के भाई यह तो बहुत गलत बात है इसमें से अध्य मेर को भी दे अब तेर को क्यों दू ये पैसे सक्राद देने मा केला गया था तो ये सारे पैसे मेरे हुए मेरे ये पैसे मैं रखूँगी तुम मैंसे कोई नहीं रखेगा तुम ना इधर उदर खर्च कर दोगे तुम इरको दस रुपे दियें करम जलीने हलो है है इस फोन की घंडे नो तंकर मा रहा है तुम बज रहा है कि अपसे हलो कौन है बत्तमीज बेशिरम बेरोजगार इंसान तुम एक घंडे पहले मेरे दुकान से इतना सारा समान लेके फूर हो गया और बोलके गया था कि भाई एक घंडे में आके पैसे दे रहा हूं और तुम मेरा फोन भी दे उठा रहा है यो भाई ये बता मेरे पैसे कब तक देगा तु और हां मुझे ना और दुकंदारों की तरह मा समझी हो कि अपने पैसे बूल जाओंगा मेरे पैसे दस मिनट में आने चाहिए नहीं तो तेरा जीरा हराम कर दूँगा ओ पपू ओ पदोड़े किस से बचता फिर ने दूँ यार एक तो ये ठंड ने इतना परेशान करके रखा हुआ है और उपर से ये बधाजमी बना दर्द हो रहा है और एक तो इस बुडिया ने भी परेशान करके रखा हुआ है खुशट कहींगी अरे क्या हुआ दादी क्यों चिला रहे हो फाल तुम्हें वो भी मेरे भाई पे इसके कारणामे मैं बताओ तुम्हें जीजू इतना सीधा और शरीवजादा बना घुमरा है ना पता है सक्रांत कैसे लेकिया है ये कहां से अरे क्या तुम लोग सब ये बातों में लगे पड़े हो है दादी को तो कभी मेरी कामयाबी से खुशी नहीं होती अरे कामयाब हो तो मिलेना खुशी सच सच बता या मैं बताओं ये जल्दी से बताओं ये समान कहां से लाया तू वो समान तो मैं ले आया था पर उसके पै दोखा औरे मामा कम से कम तयों आर के दिन तो दो नमरी का काम मत करते अरे बेटा आज मकर संक्रांती है ना तो मैंने सोचा कि मैं अच्छे मामा की तरह तुम लोगों को सक्राद देने आऊं अरे इसके लिए जरूरी नहीं है तो पुरी दुकान उठा के ले आए एक छोटा सा मिठाई का डबा ले आता तो वो भी बहुता वो तो अच्छा हुआ मैंने तेरा फोन उठा लिया नहीं तो हमको तो पता ही नहीं चलता तू क्या घपले बाजी करके आ रहा है अच्छा तू ये पता ही सवान का हिसाब कितना हुआ है वो दीदी तीन अजार अरे मामा आप म लोग हार के आए हो क्या हा दादी आपको तो पता ही है में पतंग उडाना कहां इतने अच्छे से आता है अरे तो तूने मुझे पहले को नहीं बताया हमने तो अपने टाइम में बहुत पतंग बाजी की है और पतंग बाजी के कंपिडिशन भी बहुत जीते हैं लेकिन पहले मुझे ये बताओ तुम मेंसे किसी को मालूम है कि हम मकर सकरांती क्यों मनाते हैं नी दादी हमें तो नहीं पता मकर सकरांती क्यों मनाते हैं अहां दादी वैसे मुझे भी नहीं पता आजा तू भी आगे बैठ जा सुन ले चलो दादी, बताओ अब मकर सकरान्ती क्यों मनाते हैं तुम याद करो, तुम लोगों को सुबह सुबह मैंने सुरीदेव की पूजा कराई थी क्यों कराई थी? पता नहीं दादी, आप ही बताओ न कि इस दिन सुरीदेवता मकर राशी में परवेश करते हैं और उत्तर दिशा के और चलना शुूरू कर देते हैं, इसलिए इस दिन को उत्रएंड भी बोलते हैं, इस दिन से सर्दी कम होनी शुह हो जाती हैं। और दिन बढ़े होने शुरू हो जाते हैं इंडिया के कई स्टेट्स में इस दिन देवी की पूजा होती है क्योंकि इस दिन देवी ने दो असरों का वद किया था जिनके नाम थे संक्रासूर और किंक्रासूर मकर सक्रांती को अलग लग जगा पर अलग लग नामों से पुकारा जाता है जैसे पंजाब की साइड में लोडी के नाम से जानते हैं साउथ इंडिया की साइड में पॉंगल के नाम से जानते हैं और विहायर की साइड में खिचरी के नाम से जानते हैं ये दिन किसानों के लि जाता है जैसे कुछ घर खरीदना है या शौपिंग करनी है या शादी बया करना है कोई भी शुब कारे करना है लोग इसी दिन करते हैं दादी है तो आपने मकर सकरांति के बारे बहुत कुछ बता दिया थोड़ा शोट करके बताओ ना इस दिन लोग सुबह सुबह जल्दी उठके नहा लेते हैं सूर्यदेव की पूजा करते हैं घर को सजाते हैं रंगोली बनाते हैं एक दूसरे को मिठाईयां बांटे हैं और जो भी आपस का कोई मन मुटाव होता है उसको दूर कर देते हैं और तुम्हारे जैसे चुलबले बच्चे जाके पतंग बाजी करते हैं कंपनिशन करते हैं एक दूसरे की पतंग लुटते हैं काटते हैं मजे करते हैं अच्छा एक बात और सुनो जो अयोद्य में भगवान राम का भवे मंदिर बन रहा है ना उसमें अगले साल इसी दिन भगवान राम की प्रान प्रतिष्ठा होगी क्योंकि मैंने तुमको पत राम की जाओ इससे पहले किस किस को पता था कि हम मगर्षकारण्थि क्यों मनाते हैं जिनको पता था वह अपने उत्तर कमैंट में लिखो और जिसको नहीं पता था वो इस वीडियो को सभ के साथ करो ताकि सब को पता चल जाये चलो दाड़ी हमें पता तो लग गया कि मार्त सकरांती क्यों मनाई जाती है और साथ ही साथ हमारी ओडियन्स को भी पता लग गया तो अब चलो चल के पतंग बाजी करें सब ठीक है चलो चलो अजो वाई सार अजो बहुत रादील देना आई बो हेपई एपी हेप्ट करांती आप सबको मेरी तरफ से और भां कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी और कमेंट करके पर दो कि कि मैणे ये वीडियो में बता भी दिया है तो कमेंट जरूर करना और इसको नहीं पता वीडियो को शेर कर सेंठे ता कि सबकोった लग जाए और भाई, once again, happy makar सकरांती, खूब सारी खुशिया मनाओ, खुशिया बाटो, खुशिया फैलाओ, और वीडियो देखो, खुश हो जाओ, लाइक कर दो, कमेंट कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जल्दी भी लूँगा नई वीडियो के साथ, बाई गाई बाई, लूँगा छाई, भी लूँगा बाई, यह अजगा बाई